हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पे फिर से करने जा रहे हैं CHSL के GK पे वार, जहां पे दोस्तों हम लोग करेंगे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फॉर CHSL। तो दोस्तों दिन पर दिन जो है एग्जाम पास आता जा रहा है, तो क्यों ना तैयारी अच्छे से की जाए। और दोस्तों आपको पता है डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे। कब दोस्तों? मंडे टू फ्राइडे क्लास होती है और ये होती रात को ग्यारह बजे से लेके बारह बजे, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कर सकते हैं दोस्तों सवाल GK के। तो इसी दोस्तों हम लोग इसी के साथ बढ़ते हैं आगे की तरफ और बढ़ेंगे मोटिवेशनल की कोट की तरफ। तो दोस्तों खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है, जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी पूरा आसमान बाकी है। बिल्कुल दोस्तों यहां पर बहुत ही अच्छा मोटिवेशनल कोट है दोस्तों। हमारी जो मंजिल है वो दोस्तों बहुत ही बड़ी है और उसको पूरा करने के लिए दोस्तों हमें लड़ना पड़ेगा और हम तत्पर हैं। और इसी मोटिवेशनल कोट के साथ आगे बढ़ेंगे। सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस आपके लिए क्लियर है। और भाई साहब यहां पर कुछ पूछ रहे हैं, आर you guys ready? तो फटाफट से एक बार यस यस कर देंगे। यस सभी लोगों को दोस्तों गुड इवनिंग, भर भर के गुड इवनिंग। तो यहां पर यस यस। तो पहला सवाल दोस्तों आपके लिए आपकी स्क्रीन पर यह रहा दोस्तों, what is the rate at which wave wave moves through water and is measured in knot. दोस्तों आपसे पूछा गया है वह दर क्या है जिससे एक तरंग जल के माध्यम से चलती है और जिसे समुद्री मील में मापा जाता है। वेव क्रेस्ट और trough, wave speed, wave height और वेव फ्रीक्वेंसी। जल्दी से सभी लोग बताएंगे यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से। ठीक है, यहां पे सब लोग के अलग अलग आंसर, लेकिन दोस्तों जितने लोग यहां पर ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं वेव स्पीड, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। वेव स्पीड यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों, Who is the author of the book My Master? दोस्तों my master पुस्तक के लेखक कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर हैं, राजा राम मोहन रॉय हैं, श्री अरविंदो हैं या फिर स्वामी विवेकानंद। यहां पे कह रहे सर स्वामी विवेकानंद, अच्छा अरविंदो। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? करेक्ट आंसर जितने लोग ऑप्शन नंबर फोर कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा स्वामी विवेकानंद। यहां पर करेक्ट आंसर होंगे स्वामी विवेकानंद, यहां पर करेक्ट आंसर होंगे। स्वामी विवेकानंद की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, इनका रियल नेम क्या था दोस्तों? नरेंद्र नाथ दत्त। क्या था दोस्तों? नरेंद्र नाथ दत्त था, ये आपको याद रखिएगा। ठीक है, इन्होंने दोस्तों 1896 में शिकागो में एक रिलीजियस स्पीच दिया था, बहुत ही उम्दा स्पीच था। ठीक है, और 1897 में कब दोस्तों, सॉरी 1893 में दिया था और 1897 में दोस्तों अगर हम बात करें इन्होंने स्टार्ट किया था रामकृष्ण मिशन। क्या दोस्तों? रामकृष्ण मिशन स्टार्ट किया था, ये भी आपको याद रखना है। ये दोस्तों रामकृष्ण मिशन ये अपने गुरु राम रामकृष्ण परमहंस से इन्फ्लुएंस होकर इन्होंने स्टार्ट किया था। रविन्द्रनाथ टैगोर जी की अगर हम बात करें दोस्तों, इन्होंने नेशनल एंथम लिखा है, आपको पता है जैसे कि नेशनल एंथम, और पहली बार नेशनल एंथम कब गाया गया था? 1911 में गाया गया था। ठीक है, और अगर हम बात करें इनकी एक दोस्तों फेमस किताब है गीतांजलि। कौन सी दोस्तों? गीतांजलि, जिसके लिए दोस्तों इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कब दिया गया था नोबेल पुरस्कार? 1913 में दिया गया था, यह भी याद रखेंगे। ठीक है, अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा दोस्तों, at the 1992 summer Olympic dash became the first women to carry the flag of India at the opening ceremony of any Olympic. दोस्तों उन्नीस सौ बानवे के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में डैश किसी भी ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारत का झंडा फहराने वाली पहली महिला बनी थी। कौन? कर्णम मलेश्वरी, शिनी अब्राहम विल्सन, पीटी उषा और नीलिमा घोष। जल्दी से बताइए। यहां पर पीटी उषा कह रहे हैं कुछ लोग, कर्णम मलेश्वरी। तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों Shini Abraham Wilson correct answer हो जाएंगी। ठीक है, ना ही दोस्तों ऑप्शन नंबर ए होगा, ना ही ऑप्शन नंबर जितने लोग सी कह रहे हैं, यहां पे ऑप्शन नंबर बी जितने लोग कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, अगर हम बात करते हैं ओलंपिक की, तो दोस्तों मॉडर्न ओलंपिक, मॉडर्न ओलंपिक सबसे पहले दोस्तों आ, कब खेले गए थे ये पूछा जाता है। तो मॉडर्न ओलंपिक दोस्तों खेले गए थे 1896 में। ठीक है, कहां पे खेला गया था? ग्रीस की कैपिटल एथेंस में। कहां पे दोस्तों? ग्रीस की कैपिटल एथेंस में खेले गए थे, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों फादर ऑफ ओलंपिक किसे कहा जाता है? पेरी दी कुबर्टिन को। किसको दोस्तों? पेरी दी कुबर्टिन को दोस्तों फादर ऑफ ओलंपिक कहा जाता है। 2016 का दोस्तों ओलंपिक कहां पर हुआ था? तो रियो में हुआ था। ठीक है, 2020 का कहां पर हुआ? टोक्यो जापान में हुआ। ठीक है, 2024 का कहां पर होगा? पेरिस फ्रांस में होगा। ठीक है, 2028 का कहां पर होगा? तो लॉस एंजलिस यूएसए में होगा। और 2032 का कहां पर होगा? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। यह भी आपको याद रखना है, ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। और दोस्तों ओलंपिक में हमने किस खेल में सबसे ज्यादा दोस्तों यहाँ पे स्वर्ण पदक जीते हैं? तो दोस्तों हॉकी में हम लोगों ने 8 स्वर्ण पदक जीते हैं, 8, ये याद रखिएगा। किसमें? हॉकी में गोल्ड मेडल की अगर हम बात करते हैं। ठीक है, अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, which of the following is a large large bean shaped lymphoid organ in the human body. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर में uh, सेम के आकार का एक बड़ा uh, यहाँ पे लसीकाभ अंग है? स्प्लीन, टॉन्सिल, थाइमस और लिम्फ नोड। फटाफट से बताइए। यहां पे दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर 1 1 1 कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। यहां पे दोस्तों करेक्ट आंसर होगा स्प्लीन। क्या होगा दोस्तों? स्प्लीन। स्प्लीन को दोस्तों और किस नाम से जाना जाता है? ग्रेवयार्ड। किस नाम से जानते हैं दोस्तों? ग्रेवयार्ड के नाम से जानते हैं। ठीक है, और दोस्तों अगर हम बात करें और किस नाम से? ब्लड बैंक के नाम से जानते हैं। अब ग्रेवयार्ड के नाम से क्यों जाना जाता है दोस्तों? क्योंकि दोस्तों आपको पता है आरबीसी रेड ब्लड सेल्स और डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स जो है दोस्तों इनकी लाइफ स्पैन खत्म होने के बाद वो कहां पर जाके गिर जाते हैं? स्प्लीन में गिर जाते हैं, ये याद रखिएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी मित्रों को बता देना चाहता हूं कि यहां पर जितने भी मित्र CHSL की तैयारी कर रहे हैं, आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म पर जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि Testbook लेकर आया सुपर कोचिंग, जहां पर दोस्तों आपको 15 से भी ज्यादा कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं, 1000 लाइव क्लासेस हैं, 100 से ज्यादा स्टडी नोट्स और 1100 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट आपके लिए अवेलेबल है प्रैक्टिस के लिए। 2499 रुपए का जो कोर्स था दोस्तों वो आपको सिर्फ मिल रहा है 299 में। सिर्फ आपको क्या करना है, कूपन कोड यूज करना है Gaurav M, G A U R A V M. जैसे ही आप इसका इस्तेमाल करेंगे आपको यहां पर क्या मिलेगा, मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और तैयारी भी कर पाओगे। और दोस्तों लिंक कहां पर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। सिर्फ आपको क्या करना है, वहां पे जाके कूपन कोड अप्लाई करना है और यहां पे तैयारी शुरू कर देनी है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा, What is the name of the instrument used for measuring the speed and the rate of flow of a fluid that is flowing in a pipe? दोस्तों यहां पर पूछा गया एक पाइप में बहने वाले द्रव के प्रवाह की गति को दर को मापने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण का नाम बताइए। वेंचुरीमीटर, क्रायोमीटर, ओडोमीटर और मैकमीटर। बड़ा सिंपल सा सवाल है, जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे यहां पे करेक्ट आंसर, फटाफट बताइए। चलिए फटाफट से बताएंगे। यहां पे दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं वेंचुरी मीटर, उनका करेक्ट आंसर होगा वेंचुरी मीटर का दोस्तों इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, अब दोस्तों यहां पर अगर हम बात करते हैं कि ओडोमीटर, ओडोमीटर का इस्तेमाल कहां पर होता है दोस्तों, तो ओडोमीटर दोस्तों किसके लिए, स्पीड के लिए होता है क्या दोस्तों, जल्दी से बताइए, या फिर डिस्टेंस मेजर करने के लिए, जल्दी से बताइए। तो डिस्टेंस मेजर करने के लिए दोस्तों ओडोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। स्पीड का क्या करेंगे दोस्तों, स्पीड किससे होगा, स्पीडोमीटर में। दोस्तों बाइक में आपने देखा होगा दोनों मीटर लगे होते हैं, एक स्पीडोमीटर होता है जो आपके बाइक के दोस्तों इंस्टेंटेनियस स्पीड बताता है, और दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें डिस्टेंस कौन बताता है, ओडोमीटर बताता है। मैकमीटर दोस्तों ये सर्कुलेटरी मोशन दोस्तों बताता है, कितने दोस्तों सर्कुलेटरी मोशन हो रहे हैं वो यहां पर बताता है। आपने देखा होगा दोस्तों कोई भी रोटेशनल मोशन अगर आपको काउंट करने हैं तो आरपीएम में ये काउंट करके दिखा देता है। ठीक है, आगे बढ़े अगले सवाल के लिए। चलिए अगले सवाल पढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, with which of the following sport is Sebastian Korda associated. दोस्तों यहां पर आपसे पूछा गया है सेबेस्टियन जो यहां पे कोडा निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है, बैडमिंटन, क्रिकेट, टेनिस और वॉलीबॉल। फटाफट से बताइए दोस्तों सेबेस्टियन कौन से खेल से संबंधित है। चलिए तो यहां पर आंसर आना स्टार्ट हो गया है, बहुत बढ़िया, कुछ लोग भी कह रहे हैं, तो चलिए यहां पे करेक्ट आंसर भाई सी हो जाएगा, टेनिस हो जाएगा दोस्तों, टेनिस से ये रिलेटेड है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अच्छा दोस्तों बैडमिंटन से अगर हम बात करें, हमारे यहाँ दोस्तों फेमस पीवी सिंधु जी, जिन्होंने दोस्तों कॉमनवेल्थ 2022 में दोस्तों गोल्ड मेडल जीता था। इनके अलावा दोस्तों लक्ष्य सेन, कौन दोस्तों, लक्ष्य सेन, इन्होंने भी दोस्तों गोल्ड मेडल जीता था कॉमनवेल्थ 2022 में। और दोस्तों चिराग शेट्टी, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज, कौन दोस्तों, सात्विक साईराज, इन्होंने दोस्तों मिक्स्ड में गोल्ड मेडल जीता था। तो आपको ये नाम तो एटलीस्ट याद रखने हैं। ठीक है, अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहां पर वॉलीबॉल, वॉलीबॉल में दोस्तों कितने प्लेयर होते हैं, छह प्लेयर होते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, टेनिस की अगर मैं बात करता हूं, टेबल टेनिस की दोस्तों, टेबल टेनिस की तो दोस्तों सार्थक कमल जी का नाम, किसका दोस्तों, सार्थक कमल जी का नाम याद रखिएगा। ठीक है, सार्थक कमल जी ने क्या जीता था दोस्तों, गोल्ड मेडल जीता था कॉमनवेल्थ में। ठीक है, इनके अलावा दोस्तों मनिका बत्रा जी का नाम याद रखिएगा, किसका दोस्तों, मनिका बत्रा जी का भी आपको नाम याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए रहा, in the context of the Mughal administration which of the following is the most appropriate definition of abwab. दोस्तों आपसे पूछा गया है मुगल शासन के संदर्भ में अबवाब की सबसे उपयुक्त परिभाषा निम्नलिखित में से कौन सी है।
A tax levied on the land over the above original rent, या a reward for the good governance, या a court jester, a clerk in the government treasury. जल्दी से बताइए। यहां पे क्लर्क कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर होगा option number one, a tax levied on the land over and above the original rent को कहा जाता था अबवाब। क्या कहते हैं दोस्तों, अबवाब कहा जाता था, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अच्छा दोस्तों, मुगल एम्पायर की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो मेन मुगल एम्पायर की क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पूछ लिया जाता है। उसके लिए दोस्तों हम लोगों ने क्या पढ़ा था, भाजसा। क्या पढ़ा था दोस्तों, भाजसा ट्रिक पढ़ी थी। बी से कौन हो जाएगा दोस्तों, बाबर हो जाएगा, बाबर। एच से कौन होगा दोस्तों, हुमायूं, बाबर का पुत्र हुमायूं, ठीक है। हुमायूं का पुत्र कौन हो जाएगा, अकबर, ठीक है। अकबर का पुत्र कौन हो जाएगा, जहांगीर। और जहांगीर के बाद कौन आया था दोस्तों, जहांगीर का पुत्र आया था शाहजहां। और शाहजहां के बाद दोस्तों शाहजहां का पुत्र आया था औरंगजेब। कौन दोस्तों, औरंगजेब आया था। ये भी आपको याद रखना है, ये पूछा जाता है, ठीक है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर याद रखेगा। अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे, अगला सवाल दोस्तों, G I M P is an dash. दोस्तों जी I am P एक डैश है, क्या है दोस्तों, फोटो एडिटर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, डायग्नोस्टिक यूटिलिटी प्रोग्राम है, या फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग यहां पे क्या कहेंगे दोस्तों, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है या फिर नहीं है। तो सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं दोस्तों, लेकिन मैं आपको बता दूं जितने लोग यहां पर ऑप्शन नंबर वन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। बहुत बढ़िया, यहाँ पे क्या हो जाएगा, option number one, photo editor है दोस्तों जी I am P, ठीक है। अच्छा दोस्तों, आप लोगों से और भी फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, जैसे सीपीयू का पूछा जाता है, ठीक है, रैम का पूछ लिया जाता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम का पूछ लिया जाता है, रीड ओनली मेमोरी, ई रोम का पूछ लिया जाता है, erasable random access, sorry E ROM मतलब यहाँ पर प्रोग्राम है, sorry EP ROM, EP ROM का erasable programmable read only memory, और एक प्रोम का दोस्तों पूछ लिया जाता है, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। तो दोस्तों इनके कुछ आपको एब्रीवेशन के फुल फॉर्म्स याद रखने हैं, क्योंकि एग्जाम में दोस्तों आपको पता है कंप्यूटर भी जो सेकंड आपका होगा टीयर, उसमें दोस्तों कंप्यूटर भी आने वाला है, तो थोड़ा सा ध्यान देते हुए चलेंगे, ठीक है, जिससे आपका रिवीजन भी होता रहे। अगले बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा दोस्तों, यहां पर इसको लेफ्ट करते हैं, हाँ जी, which of the following is not a guide, इसको लेफ्ट करते हैं, as per soil of India National Bureau of Soil Survey and Land Use Planning Report publication number 94, which type of soil is the most abundantly available? दोस्तों आपसे पूछा गया भारत की मिट्टी, राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो और भूमि उपयोग योजना रिपोर्ट प्रकाशन संख्या चौरानवे के अनुसार किस प्रकार की मिट्टी सबसे प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है? क्या वो एरिडी सॉइल है, एल्फी सॉइल है, इंसेप्टी सॉइल है या मॉली सॉइल्स है? जल्दी से बताइए। यहां पे ओके, सबके अलग अलग आ रहे हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर सिर्फ कुछ ही लोगों का करेक्ट आंसर है। करेक्ट आंसर यहाँ पे दोस्तों आओगा ऑप्शन नंबर थ्री, इंसेप्टिसोल हो जाएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों, सॉइल, सॉइल की अगर हम बात करें, सॉइल की स्टडी पूछी जाती क्या कहलाता है दोस्तों? पेडोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? पेडोलॉजी कहलाता है। सबसे ज्यादा जो दोस्तों हमारे यहाँ सॉइल मिलती है वो एलुवियल मिलती है। कौन सी दोस्तों? एलुवियल मिलती है, याद रखिएगा। सॉइल कितने प्रकार की भारत में पाई जाती है दोस्तों? आठ प्रकार की पाई जाती है। किस प्रकार की दोस्तों? आठ प्रकार की। कौन कौन सी दोस्तों? एलुवियल, ठीक है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, एलुवियल है, ठीक है, ब्लैक सॉइल है, कौन सी दोस्तों? ब्लैक, रेड एंड येलो, क्या दोस्तों? रेड एंड येलो, ठीक है, और कौन सी दोस्तों? लेटराइट सॉइल है, लेटराइट सॉइल, ठीक है, फिर उसके बाद पीट सॉइल है, पीट सॉइल, एरिड सॉइल है, एरिड सॉइल, फॉरेस्ट सॉइल है, कौन सी दोस्तों? फॉरेस्ट सॉइल है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक कोई छूट रही दोस्तों, वो कौन सी है? आ, यहाँ पर एक फटाफट से बताएंगे, लोमी सॉइल है, I guess loamy soil होगा, ठीक है, लोमी सॉइल हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर इतने सॉइल आपको देखने को मिलते हैं भारत में, आठ प्रकार के सॉइल, ठीक है। एलुवियल सॉइल दोस्तों सबसे ज्यादा मिलती है, जिसको हम लोग जलोढ़ मिट्टी कहते हैं, और जो न्यू एलुवियल होता है दोस्तों उसको क्या कहते हैं? खद्दर कहते हैं। खद्दर बहुत ही ज्यादा फर्टाइल होता है, और दोस्तों ओल्ड जो होता है दोस्तों उसको हम लोग कहते हैं भंगर। क्या कहते हैं दोस्तों? भंगर, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलें आगे की तरफ, चलिए अगले सवाल पढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following is a variety of oil seed. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा तिलहन का एक किस्म है? ये तारामीरा, अराबिका, लिब्रिका और रोबस्टा। तो दोस्तों बड़ा सिंपल सा सवाल है, इसमें आप एलिमिनेशन आराम से कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर कह रहे हैं वन, ओके, तो वन वन कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट होगा वन। क्यों दोस्तों वन यहाँ पर करेक्ट हुआ? दोस्तों अरेबिका, लिब्रिका और रोबस्टा ये कॉफी के प्रकार हैं। किसके दोस्तों? कॉफी के प्रकार हैं, ये आपको याद रखना है। तो आप आराम से एलिमिनेट कर सकते थे इसको, ठीक है। और दोस्तों ये आपको कहां पर मिलेगा? ये दोस्तों सारे कॉफी कर्नाटका में दोस्तों सबसे ज्यादा कॉफी होती है, वहां पर ये सारे आपको टाइप के मिल जाएंगे कॉफी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, A dash is a software program that traverses the web locating and indexing website for search engines. दोस्तों यहाँ पर डैश एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो सर्च इंजन के लिए वेब लोकेटिंग और इंडेक्सिंग वेबसाइट पर जाता है। स्पाइडर, पेंगुइन, बग और पाइथन। फटाफट बताएंगे यहां पर पाइथन, बग, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? स्पाइडर होगा, ना ही पाइथन होगा, ना ही बग होगा। ऑप्शन नंबर वन स्पाइडर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों, फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। किसको दोस्तों? चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, the Chalukya dynasty was a major kingdom in the dash part of India. दोस्तों चालुक्य वंश भारत के डैश भाग में एक प्रमुख राज्य था। क्या वो दोस्तों ईस्टर्न में था, सदर्न में था, वेस्टर्न में था, या फिर दोस्तों नॉर्दर्न में था? जल्दी से बताइए।
बहुत बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर सदन सदन, उनका करेक्ट आंसर होगा दक्षिण भारत में। अच्छा, चालुक्य के दोस्तों फाउंडर कौन थे? पुलकेशिन वन थे क्या दोस्तों? जल्दी से बताइए, पुलकेशिन वन थे। और दोस्तों आपको याद होगा पुलकेशिन टू, जो दोस्तों इसी के एक राजा थे पुलकेशिन टू, उन्होंने दोस्तों हर्षवर्धन को हराया था। किसको दोस्तों? हर्षवर्धन को हराया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और चालुक्य डायनेस्टी में दोस्तों एक कोर्ट पोएट थे जिनका नाम था रवि कीर्ति। क्या दोस्तों? रवि कीर्ति, जिन्होंने दोस्तों कौन सी इंस्क्रिप्शन लिखी? अहोल इंस्क्रिप्शन लिखी। किस कौन सी दोस्तों? अहोल इंस्क्रिप्शन लिखी है, ठीक है। चलें आगे की तरफ, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, dash is a discipline of science that studies the origin and eventual fate of the universe. दोस्तों यहाँ पे डैश विज्ञान का एक शास्त्र है जो ब्रह्मांड की उत्पत्ति और परिणति भाग्य का अध्ययन करता है। डेस्मोलॉजी, ब्रोमेटोलॉजी, एकरोलॉजी और कॉस्मोलॉजी। यहाँ पे कॉस्मोलॉजी, कॉस्मोलॉजी, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कॉस्मोलॉजी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों ऐसे बहुत सारे अध्ययन को पूछ लिया जाता है, जैसे कि आपसे पूछ लिया जाता है ब्यूटी के अध्ययन को क्या कहते हैं दोस्तों? ब्यूटी के अध्ययन को तो कैलोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? कैलोलॉजी कहते हैं, ठीक है। फिर आपसे पूछेंगे कैंसर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कैंसर के अध्ययन को दोस्तों ऑन्कोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। बर्ड के अध्ययन को क्या कहते हैं? बर्ड के अध्ययन को पूछ लिया जाता है ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? ऑर्निथोलॉजी कहते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों ब्लड, ब्लड के अध्ययन को, रक्त के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो हेमेटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? हेमेटोलॉजी कहते हैं, ठीक है। इस तरीके के सवाल दोस्तों आपके एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला question, who among the following authored the book the Great Indian Novel. दोस्तों निम्नलिखित में से किसने द ग्रेट इंडियन नोवेल पुस्तक लिखी है? खुशवंत सिंह, विक्रम सेठ, रोहिंटन मिस्त्री और Shashi Tharoor. The great Indian novel किसकी है? बहुत बढ़िया, यहाँ पे सभी के आंसर आ रहे हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई? शशि थरूर जी की हो जाएगी ये पुस्तक, ये याद रखेगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं दोस्तों खुशवंत सिंह की कौन सी पुस्तक है, तो इनकी दोस्तों ट्रेन टू पाकिस्तान बहुत ही फेमस है और दोस्तों ये पूछी भी जा चुकी है SSC के एग्जाम में, कौन सी? ट्रेन टू पाकिस्तान, ठीक है। अगर विक्रम सेठ की बात करूं दोस्तों, इनकी एक किताब है अ सूटेबल बॉय। वैसे दोस्तों एक इनकी किताब सूटेबल गर्ल भी है, ठीक है। तो a suitable boy, a suitable girl जो है दोस्तों विक्रम सेठ जी की पुस्तक है, ये आपको याद रखना है। शशि थरूर जी की दोस्तों अगर हम बात करें दोस्तों, why I am not Hindu, why I am Hindu, sorry why I am Hindu, ये किताब है, ठीक है। और कौन सी है? पैराडॉक्सियल प्राइम मिनिस्टर, क्या दोस्तों पैराडॉक्सियल प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। एन एरा ऑफ डार्कनेस, क्या दोस्तों एन एरा ऑफ डार्कनेस, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। चले चलिए आगे बढ़ते दोस्तों अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, in which of the following state is the Sambhar lake located. बहुत सिंपल सा सवाल है दोस्तों, सांबर झील जो है निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? मिजोरम, राजस्थान, गुजरात और पंजाब।
और राजस्थान, राजस्थान तो ठीक है भैया, बहुत बढ़िया राजस्थान। तो दोस्तों सांभर तो यहाँ पर है, चटनी और डोसा किधर है, ठीक है, हंसी मजाक की बात है। राजस्थान में दोस्तों सांभर लेक जो है दोस्तों ये भी कैसा है, सॉल्ट वाटर लेक है, ठीक है, खारे पानी की झील है। कैसे दोस्तों, सॉल्ट वाटर लेक है, ठीक है। अब दोस्तों पूछा जाता है सबसे बड़ी सॉल्ट वाटर लेक भारत में कहाँ पर है, तो दोस्तों सबसे ज्यादा खारे पानी की जो झील है वो चिल्का लेक है, वो कहाँ पर है, उड़ीसा में है। कहाँ दोस्तों, उड़ीसा में। इसके अलावा और कौन सी दोस्तों खारे पानी की है, पुलिकट, पुलिकट झील है दोस्तों, वो भी कहां पर है, आंध्र प्रदेश पे है, ये याद रखिएगा। सारे के सारे खारे पानी की झील है, ठीक है। मीठे पानी की दोस्तों झील कौन सी दोस्तों भारत में, वूलर लेक। कौन सी दोस्तों, वूलर लेक है, ठीक है। वूलर लेक जम्मू एंड कश्मीर में है। ये कैसी है, फ्रेश वाटर लेक है। कैसी दोस्तों, फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है। अच्छा दोस्तों खारे पानी की झील दोस्तों विश्व में सबसे बड़ी कौन सी है, ये कई बार पूछा जाता है, तो दोस्तों डेड सी हो जाएगा। क्या दोस्तों, डेड सी हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा मीठे पानी की सबसे बड़ी दोस्तों विश्व में कौन सी हो जाएगी, सुपीरियर लेक। कौन सी दोस्तों, सुपीरियर लेक हो जाएगी, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा भारत में सबसे बड़ी झील कौन सी है, ला सबसे बड़ी झील ना खारे ना वो उसकी सबसे बड़ी झील कौन सी है, वेम्बनाड। क्या दोस्तों, वेम्बनाड लेक है, ठीक है। कहां पर है दोस्तों, केरला में है, ठीक है। और विश्व में सबसे बड़ी झील कौन सी दोस्तों, कैस्पियन सी है। कौन सी दोस्तों, कैस्पियन सी है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चले आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए, लेकिन उससे पहले फटाफट से जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक करेंगे और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा। दोस्तों यहां पर पूछा गया which of the following article of the constitution of India states that the president और the governor और राज प्रमुख of the state shall not be answerable to any court for the exercise and performance of the powers and the duties of his office. Article 361, 396, 352 और 384। जल्दी से बताइए। 361, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों 361 करेक्ट आंसर होगा। जितने लोग ऑप्शन नंबर 111 कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों यहाँ पर कि 352 में क्या दिया है, तो दोस्तों इसमें नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल दी गई है। क्या दोस्तों, नेशनल इमरजेंसी दी गई है। और नेशनल इमरजेंसी दोस्तों कितनी बार लगा भारत पे, तीन बार लगा था। हमने बात की थी उन्नीस सौ बासठ में लगी थी, 1971 में लगी थी और 1975 में लगी थी। उन्नीस सौ बासठ में दोस्तों जब आ, किस इंडिया चा, इंडिया चाइना वॉर चल रही थी तब लगी थी। 1971 में दोस्तों इंडिया पाकिस्तान वॉर और 1975 में दोस्तों इंदिरा गांधी जी ने लगाया था, ठीक है। दोस्तों जब ये पूछा जाता है कि जब ये नेशनल इमरजेंसी लगी थी उन्नीस सौ पचहत्तर की, उस समय दोस्तों राष्ट्रपति कौन थे, तो फखरुद्दीन अली अहमद थे। कौन दोस्तों, फखरुद्दीन अली अहमद थे, ये भी आपको याद रखना है, ये पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहां पर पूछा गया a dash is a computer program which can self replicate and propagate over the network with और without human intervention and has a malicious intent. दोस्तों डैश एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो मानव हस्तक्षेप के लिए साथ या बिना नेटवर्क पर स्वयं प्रतिकृति और प्रचार कर सकता है और यहां पे दुर सॉरी दुर्भावनापूर्ण इरादे रखता है। कर्नल, वायरस, ट्रोजन हॉर्स और वॉर्म। जल्दी से बताइए। यहां पर आ रहा है सर होना चाहिए वॉर्म, कुछ लोग कह रहे हैं सर वायरस, वायरस। तो दोस्तों यहां पर क्या होगा दोस्तों, करेक्ट आंसर हो जाएगा वॉर्म हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, वायरस नहीं होगा, ठीक है। चले आगे की तरफ।
अच्छा दोस्तों, वायरस का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? वायरस का vital information information resource under siege. क्या दोस्तों? Vital information resource under siege, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहां पर पूछा गया when did the peasant movement in Bardoli begin. दोस्तों बारडोली में किसान आंदोलन कब शुरू हुआ? 1928, 34, 19 और 43। फटाफट से बताइए। यहां पे 28, ओके चलिए तो दोस्तों जितने लोग 28 28 कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। बारडोली सत्याग्रह दोस्तों इसको किसने लीड किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने किया था। किसने दोस्तों? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने किया था, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को दोस्तों इसी सत्याग्रह के समय में यहाँ की महिलाओं ने, किसने दोस्तों, वुमेन्स जो थी दोस्तों, उन्होंने इनको सरदार टाइटल दिया था। क्या दोस्तों? सरदार टाइटल दिया था, ये भी याद रखिएगा। इन्हीं को दोस्तों लौह पुरुष आयरन मैन कहा जाता है, ठीक है, आयरन मैन कहते हैं, या फिर दोस्तों याद रखिएगा बिस्मार्क, बिस्मार्क ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। और इनको याद रखते हुए दोस्तों सबसे बड़ी यूनिटी बनी है दोस्तों, जिसको हम लोग कहते हैं स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, मतलब सबसे बड़ी स्टैच्यू बनी है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, जो कि एक सौ बयासी मीटर की है। और किसने डिजाइन किया दोस्तों? राम सुथार जी ने किया है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। कहां पर है दोस्तों? नर्मदा नदी के किनारे है, केवड़िया गांव में है और गुजरात राज्य में है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों, on which of the following date is the good governance day observed in India every year. बहुत सिंपल सा सवाल दोस्तों, भारत में हर साल निम्नलिखित में से किस तारीख को सुशासन दिवस मनाया जाता है? 12 सितंबर, 4 अक्टूबर, 25 दिसंबर और 5 जुलाई। तो दोस्तों यहां पर फटाफट बताएंगे, ठीक है, 25 दिसंबर, ओके ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग 25 दिसंबर कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों 4 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है दोस्तों? 4 अक्टूबर को मनाया जाता है यहां पर air force day. Air force day मनाते हैं? नहीं, 8 अक्टूबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं दोस्तों? 8 अक्टूबर को मनाते हैं एयरफोर्स डे। क्या दोस्तों? एयरफोर्स डे, याद रखिए, ठीक है। और दोस्तों 15 जनवरी को क्या मनाया जाता है? आर्मी डे मनाया जाता है। 4 दिसंबर को दोस्तों नेवी डे मनाया जाता है। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूं, दिसंबर का महीना चल ही रहा है, ठीक है, दिसंबर का महीना चल रहा है और कुछ दिन पहले ही एक इंपॉर्टेंट डे गया है, ठीक है। और वो कौन सा इंपॉर्टेंट डे था? 25 भी दोस्तों अभी कुछ दिन पहले ही गया है, है ना। <laughs> और यहाँ पे अभी 23 दिसंबर भी कुछ दिन पहले गया है। और 23 दिसंबर को हम लोगों क्या मनाते हैं दोस्तों? फार्मर्स डे मनाते हैं। क्या दोस्तों? फार्मर्स डे मनाते हैं, ये आपको याद रखिएगा। किसको याद रखते हुए? चौधरी चरण सिंह जी को। किसको दोस्तों? चौधरी चरण सिंह जी को याद रखते हैं, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे 25 दिसंबर भी अभी हाल ही में गया है, ठीक है। तो ये किसको याद रखते हुए मनाते हैं? अटल बिहारी वाजपेयी जी को। किसको दोस्तों? अटल बिहारी वाजपेयी जी को याद रखते हुए मनाते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। चले आगे, वेरी गुड। यहाँ पे चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, आईसीएआई is a autonomous body responsible for coordination of agriculture and research in India. What is the full form of ICAR? दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है ICAR एक स्वायत्त निकाय है जो भारत में कृषि और अनुसंधान के सम, आ, सम, सॉरी समन्वय के लिए जिम्मेदार है। ICAR का पूर्ण रूप क्या है? Institute of Central Aviation Research, Indian Centre of Agriculture and Research, Indian Council of Agriculture and Research, Institute of Central Agriculture and Research. जल्दी से बताइए। ऑप्शन नंबर सी, ओके, कुछ लोग बी कह रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर जितने लोग ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा Indian Council of Agriculture and Research Centre यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आईसीआर का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों, dash is a set of norms and guideline to be followed by the political parties and contesting candidates during election time. दोस्तों डैश राजनीतिक दलों और चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों द्वारा चुनाव के समय पालन किए जाने वाले मानदंडों और दिशा निर्देशों का एक समूह है। Constitutional norms, constitutional rules, code of conduct या फिर डेलिमेशन। जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, शाबाश। चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, कोड ऑफ कंडक्ट यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हाँ जी, जितने लोग दोस्तों यहाँ पर कोड ऑफ कंडक्ट कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। बढ़े अगले सवाल के लिए। हाँ जी, बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों यहां पर पूछा गया Pandit Satish Vyas was conferred upon the prestigious Tansen Samman in December 2020। He was associated with which of the following musical instrument. Simple सा दोस्तों, पंडित सतीश व्यास जी के बारे में पूछ रहा है कि भाई कौन से इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है, क्या वो फ्लूट से है, हारमोनियम से है, संतूर से है या फिर तबला से है। जल्दी से बताइए दोस्तों किससे रिलेटेड है यहाँ पे। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए option number C C C, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलें आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी संतूर। अच्छा दोस्तों फ्लूट की बात करें दोस्तों तो हरिप्रसाद चौरसिया जी, कौन दोस्तों? हरिप्रसाद चौरसिया जी। और किसका दोस्तों? पन्नालाल जी का नाम याद रखा था हमने, किसका दोस्तों? पन्नालाल जी का नाम। ठीक है, अगर हम बात करते हैं दोस्तों तबला, तबला से दोस्तों किसका नाम याद रखा था हमने? जाकिर जी का। किसका दोस्तों? जाकिर जी का। और उनके पिता अल्लाह, उनके पिताजी का अल्लाह राखा जी का नाम याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following is not a good conduct of electricity. दोस्तों निम्नलिखित में से आ, कौन विद्युत का सुचालक नहीं है? क्या दोस्तों ग्रेफाइट, गोल्ड, डायमंड और सॉइल। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सा नहीं है। यहां पे फटाफट से सभी लोग बताएंगे क्या नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे डायमंड डायमंड कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? डायमंड करेक्ट आंसर होगा। डायमंड जो है दोस्तों ये hardest substance on the earth है। ठीक है, hardest substance on the earth, ये भी आपको याद रखना है। ये दोस्तों एक्चुअली एलोट्रॉप है कार्बन का। क्या दोस्तों? एलोट्रॉप है कार्बन का। और एलोट्रॉप और कौन से दोस्तों कार्बन के? तो एक ग्रेफाइट भी है, कार्बन डायमंड भी है, और एक बकमिस्टर फुलरेंस होता है। ठीक है, जो कि दोस्तों फुटबॉल शेप का होता है बकमिस्टर फुलरेंस, ये भी आपको याद रखना है। सी सिक्सटी उसको कहा जाता है, सी सिक्सटी, ये भी याद रखेगा।
और दोस्तों अगर हम बात करें गोल्ड जो है दोस्तों ये तो बहुत ही अच्छा जो है दोस्तों कंडक्टर है, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर पूछ लिया जाता है, एटॉमिक नंबर जो है दोस्तों 79, क्या दोस्तों 79 है। और इसको दोस्तों हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, गोल्ड को AU से रिप्रेजेंट करते हैं। और सॉइल तो डेफिनेटली है ही दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ही रहा दोस्तों, Who among the following Sikh gurus laid the foundation of the Khalsa Panth? दोस्तों आपसे पूछा गया निम्नलिखित सिख गुरुओं में से किसने खालसा पंथ की नींव रखी थी? गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जन देव, गुरु तेग बहादुर और गुरु नानक देव। फटाफट से बताएंगे। गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? गुरु गोविंद सिंह हो जाएंगे। अच्छा दोस्तों 10 गुरु थे, उन 10 गुरुओं को दोस्तों हम लोगों ने, 10 गुरु जी जो थे उनको हम लोगों ने ट्रिक से याद किया था, ठीक है। कैसे याद किया था? ना अंग अमर, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, फिर से रिवाइज कर लेंगे। ना अंग अमर राम और तीन बार हर हर दोस्तों, हर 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 तेग, क्या दोस्तों तेग गोविंद। तो दोस्तों ये हो गए 10 नाम, ठीक है। 3 3 6 3 9 और 1 10। और ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में है दोस्तों। कैसे पढ़ेंगे? ना से नानक जी, अंग से अंगद जी, अमर से अमरदास, राम से रामदास, और से अर्जन देव, हर से हर गोविंद, हर से हर राय, हर से हर कृष्णा, तेग से तेग गो, तेग गोविंद और दोस्तों यहाँ पे हो जाएंगे गुरु गोविंद सिंह, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग 10 गुरु को याद रखे थे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following river does not culminate in the Arabian Sea. दोस्तों आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है अरब सागर में नहीं मिलती है? साबरमती, ताप्ती, इंदस और गोदावरी। बड़ा सिंपल सा आंसर है, जल्दी जल्दी से बताएंगे। गोदावरी, गोदावरी, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर है गोदावरी, बिल्कुल, क्योंकि दोस्तों ये कहाँ पे जाके मिलती है? बे ऑफ बंगाल में जाके मिलती है। गोदावरी निकलती कहाँ से दोस्तों? त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। कहाँ से दोस्तों? त्र्यंबकेश्वर से, त्र्यंबकेश्वर, ठीक है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। इस नदी के किनारे दोस्तों एक फेमस सिटी है जिसका नाम है नासिक। और दोस्तों ये दक्षिण भारत की, साउथ इंडिया की दोस्तों सबसे बड़ी नदी है, जिसकी लेंथ दोस्तों 1465 किलोमीटर है, याद रखिएगा। इस बांध पे दोस्तों फेमस, सॉरी इस नदी पर फेमस बांध है जिसका नाम है पोलावरम। क्या दोस्तों? पोलावरम, ये भी आपको याद रखना है। गोदावरी को दोस्तों हम लोग दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं, दक्षिण गंगा कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, साउथ गंगा, या फिर दोस्तों वृद्ध गंगा के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? वृद्ध गंगा के नाम से भी जानते हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, Big Bang theory explains dash. दोस्तों बिग बैंग सिद्धांत जो है वो क्या बताता है? क्या वो ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स बताता है, origin of stars, origin of galaxies और ओरिजिन ऑफ सोलर सिस्टम? तो दोस्तों यहां पर हम लोग इतने सारे लोग अवेलेबल हैं, लेकिन लाइक इतने कम क्यों? फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। तो यहां पर आ रहा है सर यूनिवर्स, यूनिवर्स, तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स। और यूनिवर्स के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कॉस्मोलॉजी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अ, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, dash are built up by the liquid and the solid rock erupting from the earth's interior. दोस्तों यहां पर पूछा गया है डैश का निर्माण पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकलने वाली तरल और ठोस चट्टान से होता है। वो volcanoes, fault block mountains, erosional mountains या फिर प्लेट्यू। जल्दी से बताइए यहाँ पे।
बहुत बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर जितने लोग वॉल्केनोस कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा वन ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों amino acid are often referred to as the building block of dash. दोस्तों यहाँ पर अमीनो एसिड को अक्सर डैश के निर्माण खंड के रूप में जाना जाता है। शुगर, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स और प्रोटीन। सभी लोग बताइए फटाफट से दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रोटीन करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, ठीक है। अगर दोस्तों मैं बात करता हूँ कार्बोहाइड्रेट का, दोस्तों पाचन कहाँ पे होता है? माउथ में होता है, ठीक है। माउथ में क्या दोस्तों? सलाइवरी ग्लैंड है, क्या दोस्तों? सलाइवरी ग्लैंड है, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड क्या प्रोड्यूस करती है दोस्तों? एंजाइम प्रोड्यूस करती है, कौन सा? अमाइलेस, कौन सा दोस्तों? अमाइलेस और टाइलिन, कौन सा दोस्तों? अमाइलेस और टाइलिन करती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं दोस्तों फैट, फैट दोस्तों कहाँ पे डाइजेस्ट होता है? ये स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। कहाँ दोस्तों? स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन में दोस्तों एक एंजाइम प्रेजेंट होता है लाइपेज, वो दोस्तों इसको डाइजेस्ट करता है। प्रोटीन कहाँ पे होता है दोस्तों? स्टोमक में होता है। कहाँ पे दोस्तों? स्टोमक में होता है। और स्टोमक में दोस्तों एंजाइम कौन कौन से होते हैं? पेप्सिन, ठीक है, पेप्सिन, रेनिन और ट्रिप्सिन, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों पेप्सिन कौन एक्टिव, कौन करता है पेप्सिन को एक्टिवेट? HCl करता है, ठीक है। ये सवाल पूछा गया था कि HCl जो है वो पेप्सिन के लिए कैसा काम करता है, तो एज अ कैटलिस्ट काम करता है। कैटलिस्ट कौन होते हैं जो दोस्तों रिएक्शन को फास्ट और स्लो करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, Hampi was dash declared as the UNESCO heritage site by UNESCO in which of the following year. दोस्तों निम्नलिखित में से किस वर्ष में हम्पी को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था? 1999, 80, 90 और 86। फटाफट से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से, ठीक है। यहाँ पर सभी के अलग अलग आंसर आ रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर 1986 86 कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 1986 हो जाएगा, 1986, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा दोस्तों आप लोग को बताना है यूनेस्को साइट दोस्तों भारत में अब तक कितनी है? 42, 44, 46 और 50। ये आपके पास ऑप्शंस हैं दोस्तों, आपको ये होमवर्क में बताना है कमेंट करके, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए रहा, A user interface is the part of that allows the user to enter and receive information. दोस्तों यहाँ पर पूछा गया यूजर इंटरफेस डैश का वह हिस्सा है जो यूजर को जानकारी दर्ज करने और प्राप्त करने की अनुमति देता है। Computer network, operating system, computer hardware और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर। जल्दी से बताइए। बहुत ऑपरेटिंग सिस्टम बोल रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा दोस्तों। ऑपरेटिंग सिस्टम जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, which type of dam is temporary dam constructed to exclude water from the specific area. दोस्तों यहाँ पर आ, किस प्रकार का बांध एक विशिष्ट क्षेत्र से पानी को बाहर करने के लिए बनाया गया एक अस्थायी बांध है? कॉफर, इंपाउंडिंग, डिटेंशन और डेब्रिस। जल्दी से बताइए दोस्तों, फटाफट से बताएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सबके अलग अलग आंसर, कंफ्यूजन है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, जितने लोग ऑप्शन नंबर वन कह रहे कॉफर, कॉफर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर वन होगा, कॉफर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, where is Mount Diablo an important mountain peak in the Andaman and Nicobar island located. दोस्तों आपसे पूछा गया अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की एक महत्वपूर्ण पर्वत चोटी माउंट डियावलो जो है दोस्तों कहां स्थित है? Middle Andaman, North Andaman, South Andaman और ग्रेट निकोबार। जल्दी जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया, वेरी गुड दोस्तों। जितने लोग यहां पर करें सर ऑप्शन नंबर होना चाहिए वन वन वन, उनका करेक्ट आंसर होगा मिडिल अंडमान में दोस्तों ये अवेलेबल है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों यहां पे पूछा गया which of the following hormone secreted by brain that helps to regulate sleep wake cycle. दोस्तों यहां पर पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन मस्तिष्क द्वारा स्रावित होता है जो सोने जागने के चक्र को नियंत्रित करने में मदद करता है? ऑक्सीटोसिन, इंसुलिन, एल्डोस्टेरोन या फिर मेलाटोनिन। जल्दी से बताएंगे दोस्तों। यहां पे ऑप्शन नंबर फोर कह रहे हैं, ओके, कुछ लोग यहां पर सी, तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। दोस्तों दोस्तों मेलाटोनिन दोस्तों कौन ये आ, करता है दोस्तों? पिट्यूटरी ग्लैंड। कौन करता है दोस्तों? पिट्यूटरी ग्लैंड करता है कि या पीनियल ग्लैंड करता है? फटाफट से बताइए, पिट्यूटरी करता है या पीनियल ग्लैंड करता है? जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे, ठीक है। अच्छा दोस्तों ऑक्सीटोसिन को लव हार्मोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? लव हार्मोन भी कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है, पूछा जाएगा। सबसे बड़ा ग्लैंड जो है दोस्तों हमारे शरीर का, वो दोस्तों एक मानव के शरीर का कौन सा होता है दोस्तों? वो होता है लीवर, ठीक है, लीवर। कौन सा ग्लैंड है जो दोस्तों एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों का काम करता है? तो दोस्तों वो करता है पैंक्रियाज, ठीक है। सबसे छोटा ग्लैंड, स्मॉलेस्ट ग्लैंड कौन सा है दोस्तों? तो स्मॉलेस्ट ग्लैंड जो है दोस्तों वो है पीनियल, और पीनियल को ही हम लोग कहते हैं बायोलॉजिकल। क्या कहते हैं दोस्तों? बायोलॉजिकल, क्योंकि दोस्तों ये क्या करता है, चीजों को कंट्रोल करता है, ठीक है, बायोलॉजिकल साइकिल को। तो दोस्तों यहां पर आपको आंसर बताना है, इसका होमवर्क में है। मैंने दोस्तों आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में बताते बताते आंसर भी बताया है, देखते हैं कितने लोग यहाँ पे करेक्ट करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल। अच्छा दोस्तों इंसुलिन कौन प्रोड्यूस करता है? इंसुलिन दोस्तों पैंक्रियास में बीटा सेल होती है, वो प्रोड्यूस करती है, ठीक है। चले अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, राजा पर्व। दोस्तों कौन सा पर्व? Raja Parv is a unique festival celebrating the onset of the monsoon and the earth's womanhood. It is celebrated in which of the following state. दोस्तों राजा पर्व मानसून की शुरुआत और पृथ्वी की नारित्व को का जश्न मनाने वाला एक अनूठा त्योहार है। यह निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? मेघालय, उड़ीसा, बिहार और उत्तर प्रदेश। फटाफट बताइए। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे सर होना चाहिए उड़ीसा, उड़ीसा उनका करेक्ट आंसर होगा। उड़ीसा की अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर और भी फेस्टिवल मनाए जाते हैं। और दोस्तों मेघालय का फेस्टिवल की अगर हम बात करें, स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल, क्या दोस्तों स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल, ठीक है। वांग, वांग, वांगला फेस्टिवल, क्या दोस्तों वांगला फेस्टिवल, ठीक है। नोमक्रेम, कौन सा दोस्तों नोमक्रेम, ये भी आपको याद रखना है। बिहार में दोस्तों एक सवाल पूछा गया था अभी सीजीएल में, जाट जटिन डांस, ठीक है, वो जो कि बिहार का है, ठीक है, ये डांस की बात कर रहा हूँ, जाट जटिन, ये दोस्तों आपसे सवाल पूछा गया था, इसको परफॉर्म कौन करते हैं दोस्तों, कपल परफॉर्म करते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, who was appointed as the first surveyor general of India in 1815।
दोस्तों 1815 में भारत के पहले सर्वेयर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? John Hodgson, Thomas Hicky, Colin Mackenzie और हेनरी वॉलपोल। जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया, यहाँ पे मैकेंजी कह रहे हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे कॉलिन मैकेंजी। बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर सी जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले सवाल पे बढ़े, लेकिन उससे पहले फटाफट क्या करेंगे, शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, which of the following is a salt water lake. Simple सा सवाल है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन आ, कौन सी खारे पानी की झील है? कोलेरू, नैनीताल, लोकटक और पैंगोंग सो। फटाफट बताइए दोस्तों। बहुत बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए पैंगोंग, पैंगोंग, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोकटक दोस्तों ये कहां पर है? ये मणिपुर में है क्या दोस्तों? जल्दी से बताइए, मणिपुर में है। नैनीताल कहां पे दोस्तों? नैनीताल आपको कहां पर मिलेगा? नैनीताल आपको मिलेगा उत्तराखंड में। कहां पे दोस्तों? उत्तराखंड में। ठीक है, कोलेरू कहां पे मिलेगा दोस्तों? कर्नाटका में मिलेगा क्या? जल्दी से बताइए। ठीक है, चले आगे की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, who among the following person, ठीक है इसको लेफ्ट करते हैं। हाँ जी, in which year did the central government of India appoint the states reorganisation commission. दोस्तों यहां पर पूछा गया भारत की केंद्र सरकार ने किस वर्ष में राज्य पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति की थी? उन्नीस सौ तिरपन, अंठावन, पचास और इक्यावन। जल्दी से बताइए। तिरपन, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? चलिए पचास। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तिरपन करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। और स्टेट रिकॉग्निशन दोस्तों कब आया था? 1955 में आया था, ये भी आपको याद रखना है। तिरपन में दोस्तों गठित किया गया था, ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों। और ये दोस्तों क्वेश्चन जो है ये आपके लिए होमवर्क रहेगा। क्या रहेगा? होमवर्क रहेगा। सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे। तो ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने दोस्तों मिक्स जीके के क्वेश्चन किए हैं। और दोस्तों इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी दोस्तों? इसकी पीडीएफ मिलेगी आपको टेलीग्राम पे। कैसे दोस्तों आप ले सकते हैं मैं आपको बता देता हूं। सिंपली आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे चले जाना है। ठीक है, टेलीग्राम पे जाने के बाद दोस्तों वहां पे आप क्या करोगे, वहां पे आपको सिर्फ सर्च करना है at the rate Gaurav sir Testbook. क्या करना है, at the rate Gaurav sir Testbook. ठीक है, वहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट्स मिल जाते हैं, डेली पीडीएफ मिल जाती है, क्विजेस होते हैं, पोल्स वगैरह क्रिएट किए जाते हैं। ठीक है, या फिर दोस्तों आप इसको स्कैन करके भी जुड़ सकते हो, या डायरेक्टली दोस्तों सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर Testbook. ठीक है, तो दोस्तों ये रहा सेशन। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। होमवर्क जो दिया है दोस्तों उसको जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपका रिवीजन और प्रैक्टिस चलती रहे, क्योंकि दोस्तों अब ज़्यादा समय बचा नहीं है। जीडी जो है दस जनवरी को होने वाला है। ठीक है, और अब मुश्किल से दस दिन, मुश्किल से दस दिन बचे हुए हैं। ठीक है, फिर उसके बाद सीएचएसएल जो है जस्ट जीडी के बाद दोस्तों सीएचएसएल की ही शुरुआत होगी, तो तैयारी जोरों से रखनी है। तो इस कर दोस्तों करते हैं इस सेशन को समाप्त। मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक रखिएगा अपनों का ख्याल, अपना ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।